हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार lab Assistant यानी प्रयोगशाला सहायक के लिए physics, chemistry and rajasthan GK की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। उसी के अंतर्गत हम लोगों ने फिजिक्स के टोटल 10 टॉपिक में से 6 टॉपिक्स कंप्लीट कर लिए हैं यूट्यूब के ऊपर, one by one topic wise topic, और आप लोगों को कंप्लीट पढ़ा दिया गया है। आप लोगों को उसके नोट्स बना बनाने हैं और उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करते रहना है, ठीक है। अब हम आज बात कर रहे हैं वेव टॉपिक यानी कि तरंग गति के बारे में। तरंग गति के बारे में कल हमने स्टार्ट करा था, तो हमने पढ़ लिया था कि तरंग गति है क्या। ऊर्जा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने का एक माध्यम है, वो भी बिना किसी वास्तविक भौतिक स्थानांतरण के, ठीक है। इसमें waves को हमने 3 भाग्स में डिवाइड करा था। पहला कौन सी थी? पहली वेव थी विद्युत चुंबकीय तरंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक waves. दूसरी थी द्रव्य तरंगे यानी मैटर waves, और थर्ड थी यांत्रिक तरंगे यानी मैकेनिकल waves, ठीक है। विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या थी? जिसमें एक स्थान से दूसरे स्थान पर एनर्जी का संचरण तो होता है, लेकिन मीडियम की आवश्यकता नहीं होती है। तरंग जो द्रव्य तरंगे है उसमें क्या था, किसी भी द्रव्य के कण जैसे कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इन सभी की गति करते हैं तो गतिमान कण से संबंधित जो तरंगे हैं उन्हें द्रव्य तरंगे कहा जाता है। यांत्रिक तरंगे वे तरंगे जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरण हेतु पदार्थिक माध्यम यानी मटेरियल मीडियम की आवश्यकता होती है, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था कि इनके अंदर जो पार्टिकल्स हैं, इनके जो कण हैं तरंगों के अंदर, उन कणों की गति के आधार पर भी हम तरंगों को दो भागों में बांट सकते हैं, एक अनुदैर्ध्य तरंगे और एक होती है अनुप्रस्थ तरंगे। अनुदैर्ध्य तरंगे क्या होती है, जिसमें तरंग गति में जो कण के माध्यम की तरंग है उसी के दिशा में संचरण करते हैं, यानी कि जिस दिशा में तरंग जा रही है उसी दिशा में उस तरंग के कण भी अगर संचरण कर रहे हैं, कंपन कर रहे हैं, तो हम उस तरंग को अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं। उसके एग्जाम्पल दिए थे कि वायु में ध्वनि की तरंगें हैं, ठोस में अनुदैर्ध्य कंपनों से उत्पन्न तरंगे हैं, स्प्रिंग का संकुचन है, विरलन है, ये सभी। फिर इसके अंदर मैंने बताया था दो क्रमागत विरलनों या फिर संपीड़नों के बीच की जो दूरी होती है उसे अनुदैर्ध्य तरंग की तरंग दैर्ध्य लैम्डा कहते हैं, ठीक है। फिर संपीड़न और विरलन को मैंने पूरा डायग्राम बना करके समझा दिया था और लास्ट में आपको बताया था तो तरंगों में जो माध्यम की प्रत्यास्थता है वो अधिक होने पर तरंग की चाल बढ़ जाती है व जड़त्व अधिक होने पर तरंग की चाल कम हो जाती है, ठीक है। फिर हमने बात करी थी सेकेंड वेव, अनुप्रस्थ तरंगे, ट्रांसवर्स वेव, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं अब।
तो अनुप्रस्थ तरंगें बेसिकली क्या होती है, इसके अंदर जैसा कि हमने देखा था अनुदैर्ध्य तरंग में कण की दिशा और तरंग की दिशा दोनों सेम है। यहाँ पर क्या होगा, जो कण है वो तो अगर वाई दिशा में अपना कंपन कर रहे हैं तो तरंग जा रही होगी एक्स दिशा में। अगर कण एक्स दिशा में कर रहे हैं ऑक्सीलेशन तो आपके कण जो तरंग है वो जा रही होगी वाई दिशा में, यानी एक दूसरे के लंबवत होते हैं, तो हम कहते हैं अनुप्रस्थ तरंगे। ठीक है, तो आप लिखेंगे इसके अंदर कि यदि माध्यम के कणों, यदि माध्यम के कणों की गति, माध्यम के कणों की गति की दिशा, गति की दिशा तरंग के संचरण की, संचरण की दिशा, संचरण की दिशा के लंबवत हो तो, लंबवत हो तो तरंग को अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ तरंग, एक मिनट, अनुप्रस्थ तरंग कहा जाता है। ठीक है, तो अनुप्रस्थ तरंगे यानी ट्रांसवर्स waves क्या होती है, यदि माध्यम के कणों की गति की दिशा और तरंग के संचरण की दिशा एक दूसरे के लंबवत हो तो हम उसे क्या कहेंगे, अनुप्रस्थ तरंगे कहेंगे। यानी कि मैं यहाँ एग्जाम्पल में आपका एक डायग्राम बना देता हूँ कि अगर ये ऐसे सपोज करिए वाई दिशा में तरंग जा रही है, ठीक है, ये वाई डायरेक्शन, तो ये मोशन कैसे कर रही होगी, ये संचरण कैसे कर रही होगी, एक्स दिशा में संचरण कर रही होगी। ठीक है, अनुप्रस्थ तरंगों की ये विशेषता होगी। और इसके एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं तो पहला एग्जाम्पल आ जाएगा आपके तनी हुई डोरी को कंपन कराने पर। ठीक है, तनी हुई डोरी को कंपन कराने पर कराने पर विक्षोभ डोरी की लंबाई के अनुदिश, डोरी की लंबाई के अनुदिश गतिशील होता है। ठीक है, तो ये बात याद रखनी है कि जब आपके पास एक डोरी है, सपोज करिए, जो आपने एकदम तन के पकड़ी हुई है, आप जैसे ही उसमें कंपन कराएंगे तो वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होती रहेगी और आगे बढ़ेगी। यानी कि उसमें क्या हो रहा है कि जो उसके कण हैं वो तो कर रहे हैं वाई डायरेक्शन में मोशन, तो और वो जा रही है एक्स डायरेक्शन में आगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, उसमें क्या हो रहा है कि जो डोरी के कण हैं वो संचरण के लंबवत दिशा में कंपन करते हैं, इसलिए ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, अनुप्रस्थ तरंगों का एग्जाम्पल हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक बात और इसमें लिख लेंगे आप, जैसा कि मैंने पीछे मीडियम के लिए लिखवाया था, इसके अंदर भी आप लिख लेंगे कि अनुप्रस्थ तरंगों के अनुप्रस्थ तरंगों के संचरण के लिए संचरण के लिए माध्यम, यानी जो मीडियम है उस मीडियम का दृढ़ अथवा असंपीड्य, अनकंप्रेसेबल, ठीक है, अन असंपीड्य होना आवश्यक है। ठीक है, तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे कि जो अनुप्रस्थ तरंगे हैं उनके संचरण के लिए जो मीडियम होगा वो दृढ़ या फिर हम ये कह सकते हैं असंपीड्य होना चाहिए, यानी कि वो ऐसा नहीं हो कि कंप्रेस हो जाए। ठीक है, कंप्रेस हो गया तो क्या हो जाएगी, फिर ये वेव जो है आगे नहीं बढ़ पाएगी। अभी जब हम इसका पूरा डायग्राम बनाएंगे और इसको मैं और समझाऊंगा तो और आपको क्लियर हो जाएगा कि ऐसा क्यों कह रहे थे सर। तो आप लिखिए कि अनुप्रस्थ तरंगें अनुप्रस्थ तरंग में ऊपर की ओर, भाई मोशन करेगी तो एक बार ऊपर जाएगी, फिर नीचे आएगी, फिर ऊपर जाएगी, फिर नीचे आएगी, ऐसे मोशन करती है इसमें, ठीक है। तो तरंग में ऊपर की ओर मैक्सिमम यानी अधिकतम विस्थापन विस्थापन की स्थिति को श्रृंग व नीचे की ओर मैक्सिमम विस्थापन विस्थापन को मैक्सिमम विस्थापन की, सॉरी कोनी, मैक्सिमम विस्थापन की स्थिति को ग्रत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ग्रत कहा जाता है। तरंग श्रृंग एवं ग्रत के रूप में आगे बढ़ती है। यहाँ आपको समझ में आएगा कि मैंने अनुप्रस्थ तरंगों के संचरण के लिए जो मीडियम है वो दृढ़ या असंपीड्य होना क्यों बताया। देखिए भाई, तरंग जो है वो श्रृंग या ग्रत रूप में आगे बढ़ रही है। अब अगर आगे वाला मीडियम कंप्रेसिबल हो गया तो और आगे जाती जाएगी और आगे जाती जाएगी, तो हमें वेव रुकेगी नहीं, तो वेव रुकनी चाहिए, इसलिए जो दृढ़ है वो जो मीडियम है उसका दृढ़ या असंपीड्य होना आवश्यक होता है। समझ में आ गई बात? क्योंकि श्रृंग और ग्रत के रूप में अगर ये मोशन कर रही है, अब वो कंप्रेसिबल हुआ तो और गहराई तक ग्रंथ कर देगा और और ऊंचाई तक जाएगा, तो उसे कम करने के लिए ये किया जाता है। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है। जैसा कि मैंने पीछे भी बताया था कि दो क्रमागत विरलनों और संपीड़नों के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं, वैसे ही दो क्रमागत दो क्रमागत श्रृंगों या गर्तों के बीच की दूरी, बीच की दूरी को अनुप्रस्थ तरंग की तरंग दैर्ध्य लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसे कहते हैं। ठीक है, तो दो क्रमागत श्रृंग या फिर गर्त, उनके बीच की जो डिस्टेंस है उससे हम कहते हैं अनुप्रस्थ तरंग। ठीक है, और अनुप्रस्थ तरंग की जो तरंग दैर्ध्य है वो क्या कहलाती है? जो आपके श्रृंग है या गर्त है उनके बीच की दूरी। सर ये श्रृंग न गर्त न क्या कर रहे हो आप? ठीक है भाई, ले डायग्राम देख, ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, ठीक है, इसके अंदर ये, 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 ये ऐसे, तो जो ये डिस्टेंस दिख रही है आपको, कौन सी वाली? अरे ये, ये मैक्सिमम और ये मैक्सिमम, ये जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को हम कह रहे हैं लैम्डा तरंग दैर्ध्य, या फिर ये मिनिमम और ये मिनिमम, इनके बीच की डिस्टेंस को हम कह रहे हैं क्या? तरंग दैर्ध्य। समझ में आई बात? ये जो पीक पॉइंट है, इस पीक पॉइंट को कहते हैं हम श्रृंग। ठीक है, क्या कहते हैं? श्रृंग। और ये जो लोएस्ट पॉइंट है, इस लोएस्ट पॉइंट को कहते हैं गर्त। क्या कहते हैं? गर्त कहते हैं। समझ में आ गई बात, एकदम क्लियर है आप सभी लोगों के। तो अनुप्रस्थ तरंगे क्या है एक बार वापस देखेंगे। यदि मीडियम के कणों की गति की दिशा और तरंग के संचरण की दिशा एक दूसरे के लंबवत है तो तरंग को हम अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है जो तनी हुई डोरी होती है उसको जैसे ही हम कंपन करवाते हैं तो उसमें अनुप्रस्थ तरंगें डेवलप होती है। ठीक है, अनुप्रस्थ तरंगों के संचरण के लिए जो मीडियम है उसका दृढ़ या असंपीड्य होना आवश्यक है। अनुप्रस्थ तरंगों में ऊपर की ओर जो मैक्सिमम विस्थापन होता है उसे हम श्रृंग कहते हैं और जो नीचे की ओर मैक्सिमम विस्थापन होता है उस स्थिति को गर्त कहा जाता है। और ये जो तरंग है ये श्रृंग और गर्त के रूप में ही आगे बढ़ती है।
दो क्रमागत श्रृंगों या ग्रतों के बीच की जो डिस्टेंस है उसे हम अनुप्रस्थ तरंग की तरंग दैर्ध्य यानी लैम्डा से रिप्रेजेंट जिसे किया जाता है कहते हैं। और फिर हमने एक डायग्राम में देख लिया कि कैसे श्रृंग ग्रत बनेंगे और लैम्डा किसको रिप्रेजेंट करेगा। समझ में आ गई बात, क्लियर है। अब ये जो तरंगे हैं दोस्तों, एक आयामी, दो आयामी, त्रिआयामी भी हो सकती है। तो तरंगे जो हैं वो तीन टाइप्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक होती है एक आयामी, द्विआयामी, त्रिआयामी। सर ये एक आयामी, द्विआयामी, त्रिआयामी क्या है? तो देखिए दोस्तों, तरंग जो है उसकी ऊर्जा का संचरण यानी उसकी जो एनर्जी है वो कितनी डायरेक्शंस में जा रही है, उसके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि तरंगें एक आयामी है, द्विआयामी है या त्रिआयामी है। जैसे अगर हम तनी हुई डोरी का एग्जाम्पल लेते हैं तो तनी हुई डोरी के अंदर एनर्जी का जो संचरण होगा वो एक ही डायरेक्शन में होगा। तो तनी <coughs> सॉरी तनी हुई जो डोरी है वो फिर क्या कहलाएगी, एक विमीय तरंग। ठीक है, ऐसे ही अगर हम क्या करते हैं, पानी का पृष्ठ है उसमें जैसे ही पत्थर डालते हैं, पानी एक मोशन के साथ आगे बढ़ता है, उसमें क्या हुआ कि आपकी जो एनर्जी है वो द्विविमीय तरंगे चलने लगेगी। और अगर हमारे ध्वनि है, प्रकाश है, उनकी बात करें तो ध्वनि जैसे ही आप बोलते हैं तो ऐसा थोड़ी है कि आपके सामने जो खड़ा है उसको ही देखा, आपके लेफ्ट में खड़ा है उसको सुनाई नहीं देगा, सुनाई देता है। आपके राइट में आपसे 180 डिग्री पे, एक 360 डिग्री पे कहीं भी खड़ा हो आपसे उसको सुनाई देता है। ऐसे प्रकाश जो है सूर्य से जैसे ही आ रहा है पूरी पृथ्वी पर छा जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ध्वनि है, प्रकाश है, ये जो तरंगे हैं ये सभी दिशाओं में संचरित होती है, इसलिए इन्हें हम त्रिविमीय तरंगे कह सकते हैं। ठीक है, अब देखिए हम बात करते हैं प्रगामी तरंगे और अप्रगामी तरंगों के बारे में कि ये क्या है। तो आप लिखेंगे प्रगामी तरंगे। ठीक है, अब ये प्रगामी तरंगे है क्या, इनके बारे में बात करते हैं। प्रगामी तरंगों का मतलब है, वैसे तो देखिए कि सभी तरंगे जो है उनमें ऊर्जा का संचरण होता ही है और इस कारण से हम लगभग सभी तरंगों को प्रगामी तरंगे भी कह सकते हैं। लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियों में ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि माध्यम में जो कण है वो कंपन गति कर रहे हैं लेकिन एनर्जी का संचरण नहीं हो रहा है। तो जब एनर्जी का संचरण नहीं होता है उस टाइप की तरंगों को हम क्या कहते हैं, हम उनको कह देते हैं अप्रगामी तरंगे। तो प्रगामी तरंगे क्या हुई, जिसमें ऊर्जा का संचरण होता है। तो आप लिखेंगे ऊर्जा का संचरण होता है। ठीक है, तो प्रगामी तरंगों का मतलब क्या है? ऊर्जा का संचरण होता है, उन्हें हम प्रगामी तरंगें कह देते हैं। और अगर हम बात करें अप्रगामी तरंगों की, अप्रगामी तरंगें, तो अप्रगामी तरंगें क्या है? अप्रगामी तरंगों का मतलब है ऊर्जा का संचरण, संचरण, ऊर्जा का संचरण नहीं होता है। ठीक है, ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको थोड़ी सी याद रख लेनी है कि अगर आपसे पूछ लिया जाए प्रगामी तरंग है या अप्रगामी तरंग है तो आपको याद रहना चाहिए जिसमें एनर्जी का संचरण हो रहा है प्रगामी तरंग कहलाएगी, जिसमें ऊर्जा का संचरण नहीं होता है अप्रगामी तरंग कहलाती है। अब हम तरंग गति के बारे में जान चुके हैं कि तरंगें कितने प्रकार की है, तरंग होती क्या है, तरंग से होगा क्या, लेकिन क्वेश्चन क्या ये आएंगे? नहीं, आपको पता है इसमें आएंगे न्यूमेरिकल, और न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए हमें कुछ इस वेव मोशन से रिलेटेड डेफिनेशंस है, जैसे आयाम है, आवर्तकाल है, तरंग संख्या है, इन जो डेफिनेशंस है, ये जो कुछ परिभाषाएं हैं वो हमें ज़रूर पता होनी चाहिए और उनके कुछ फॉर्मूलाज हमें पता होने ज़रूरी है। तो अब हम वो पढ़ने जा रहे हैं, तो आप टॉपिक डालेंगे अब, और ये जिसने समझ लिया उसका आधा तरंग टॉपिक कंप्लीट है। तो आप लिखेंगे तरंग गति से, तरंग गति से संबंधित, तरंग गति से संबंधित विभिन्न परिभाषाएं। ठीक है, यानी कि इंग्लिश में अगर कोई लिख रहा है तो लिख लीजिए आप definition related to wave motion, तरंग गति से संबंधित विभिन्न परिभाषाएं, जिसके अंदर सबसे पहले हम कौन सी परिभाषा डिस्कस कर रहे हैं? सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं आयाम के बारे में कि ये आयाम है क्या। ठीक है, और आयाम का मतलब होता है इंग्लिश में एम्पलीट्यूड। तो आप लिख लीजिए एम्पलीट्यूड के बारे में हम बात करने वाले हैं, और इसको जनरली स्मॉल ए से रिप्रेजेंट कर दिया जाता है। ठीक है, आयाम। और यहाँ पर जब हम ये पढ़ लेंगे उसके बाद में एक छोटी सी चीज़ आएगी और वहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है। तो सबसे पहले आप पढ़ेंगे आयाम के बारे में कि आयाम है क्या। तो आयाम का मतलब होता है किसी भी तरंग की जो मध्य स्थिति है उस मध्य स्थिति से कण का जो अधिकतम विस्थापन होता है उसे हम आयाम कहते हैं। तो आप टॉपिक, अ, इसकी डेफिनेशन में लिखेंगे कि माध्य स्थिति से, माध्य स्थिति से कण के अधिकतम, अधिकतम, एक सेकेंड, अधिकतम सही से लिखेंगे, अधिकतम विस्थापन को, अधिकतम विस्थापन को आयाम, आयाम कहते हैं। ठीक है, तो माध्य स्थिति से कण का जो अधिकतम विस्थापन हो रहा है उसे हम क्या कहते हैं, आयाम कहते हैं। ठीक है, और इसे आप डायग्राम में देख लीजिए कि आयाम होता क्या है। तो मैं आपके सामने इसका डायग्राम बना देता हूँ। ये हो गया हमारा क्या, टाइम, और ये हमारा हो जाएगा क्या दोस्तों, विस्थापन यानी कि एक्स। ठीक है, और इस विस्थापन में ये वाली पोजीशन, कौन सी वाली, ये वाली, ये जो पिक पोजीशन है ना, ये, ये और ये, ये कहलाता है आयाम। समझ में आ गई बात? ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है आयाम। याद रखेंगे आप सभी। तो आयाम यानी एम्पलीट्यूड का मतलब क्या है, माध्य स्थिति से कण का जो अधिकतम विस्थापन हो रहा है उसे हम कहते हैं आयाम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आपके डेफिनेशन आ जाती है दूसरी वाली, और वो क्या आ जाती है, आवृत्ति। ठीक है, तो अब हम बात करेंगे आवृत्ति के बारे में। तो आवृत्ति यानी होता है आपके फ्रीक्वेंसी, और ये फ्रीक्वेंसी क्या होती है इसके बारे में बात करेंगे। तो फ्रीक्वेंसी, ठीक है, चलिए इसको आप जनरली रिप्रेजेंट करेंगे या तो स्मॉल एन से या स्मॉल एफ से। समझ में आ गई बात? ठीक है, चलिए आवृत्ति का मतलब क्या है, आप डेफिनेशन लिखेंगे सबसे पहले कि माध्यम यानी मीडियम, माध्यम के किसी कण, माध्यम के किसी कण द्वारा, द्वारा एक सेकंड, ठीक है, एक सेकंड में किए गए, एक सेकंड में किए गए कंपनों की संख्या, एक सेकंड में किए गए कंपनों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। ठीक, तो आवृत्ति का मतलब क्या है? माध्यम जो है, मीडियम जो है, उसमें जो पार्टिकल्स है उनके द्वारा एक सेकंड में कितने कंपन किए जा रहे हैं, कंपनों की संख्या को हम क्या कह रहे हैं? आवृत्ति कह रहे हैं। इसका मतलब वैसे ये भी होता है कि एक बिंदु से, एक कोई पर्टिकुलर पॉइंट है, उससे एक सेकंड में कितनी तरंग गुजर रही है, वो संख्या जो होती है उसे हम कहते हैं आवृत्ति। ठीक है, जैसा कि देखो पीछे हम जो डायग्राम बना चुके हैं ना, ये वापस से बना देते हैं। ये देखिए, अब इसके अंदर ये पॉइंट है, सपोज करिए P, तो इस पर्टिकुलर P पॉइंट से गुजरने वाली तरंगों की संख्या, क्या? तरंगों की संख्या को हम क्या कहेंगे? आवृत्ति कहेंगे। इस आवृत्ति का मात्रक क्या होता है? तो आवृत्ति का मात्रक होता है कंपन प्रति सेकंड। क्या होता है? कंपन प्रति सेकंड। समझ में आ गई बात? या इसे ही हम कह देते हैं हर्ट्ज। क्या कह देते हैं? हर्ट्ज भी कहते हैं। कंपन प्रति सेकंड या हर्ट्ज भी कहते हैं एच जेड। समझ में आ गई बात? ठीक है, तो आवृत्ति का मतलब क्या है? माध्यम के किसी कण के द्वारा एक सेकंड में किए गए कंपनों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं, या किसी पर्टिकुलर जो हम जिस की बात कर रहे हैं, जिस वेव की बात कर रहे हैं, उसके किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट से एक सेकंड में गुजरने वाली जो तरंगों की संख्या है उसे हम आवृत्ति कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट डेफिनेशन, तीसरे नंबर पर आप लिखेंगे आवृत काल के बारे में। किसकी लिखेंगे? आवृत काल। आवृत काल का मतलब क्या होता है? टाइम पीरियड के बारे में बात करेंगे। तो किसी भी वेव का टाइम पीरियड क्या होता है, इसे रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल टी से। ठीक है, किससे रिप्रेजेंट करेंगे? कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करेंगे। तो आप लिखेंगे इसके अंदर एक कंपन, एक, ये एक को हटा देते हैं, एक कंपन को पूरा करने, एक कंपन को पूरा करने में लिया गया समय, एक कंपन को पूरा करने में लिया गया समय आवर्तकाल कहलाता है। ठीक है, एक कंपन को, एक पूरे के पूरे ऑक्सीलेशन को, एक कंपन को, एक वाइब्रेशन को कंप्लीट करने में जो लिया गया टाइम पीरियड है, जो लिया गया समय है, उसे हम कह रहे हैं आवर्तकाल। ठीक है, इसका मात्रक क्या होगा? तो भाई समय की बात हो रही है तो मात्रक तो क्या हो जाएगा, सेकंड, ये याद रखना। ठीक है, इसका मात्रक क्या है, सेकंड होता है। और बस आपको कंपन जो आपकी सॉरी आवृत्ति और जो टाइम पीरियड है उसमें एक रिलेशन होता है, वो आपको याद रखना है कि time period is equal to होता है वन अपॉन एफ, यानी कि time period is equal to क्या हो जाएगा, आवृत काल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक बटे आवृत्ति। ये संबंध आपको याद रखना है, ये आपके कई क्वेश्चंस को सॉल्व करने में काम आएगा। ठीक है, चलिए चौथी डेफिनेशन की बात करते हैं हम, और चौथी डेफिनेशन आ जाती है हमारे किसके बारे में दोस्तों, तो चौथी डेफिनेशन है आपके तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ। तो आप लिखेंगे तरंग दैर्ध्य, और तरंग दैर्ध्य का मतलब क्या है, वेव लेंथ। ठीक है, वेवलेंथ को रिप्रेजेंट करेंगे लैम्डा से, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ। चलिए अब इसकी डेफिनेशन लिखेंगे आप कि माध्यम के, माध्यम के कण द्वारा, माध्यम के कण द्वारा एक कंपन करने में, माध्यम के एक कण द्वारा कंपन करने में लिए गए समय, लिए गए समय यानी आवर्तकाल। ठीक है, आवर्त काल लिए गए समय में तरंग द्वारा, तरंग द्वारा तय की गई दूरी, तय की गई दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं भाई? मीडियम जो है उसका एक कण कंपन करने में जितना समय ले रहा है उसी समय में तरंग जो चल रही थी उसने कितनी दूरी तय कर ली, उसे हम कहेंगे तरंग दैर्ध्य। समझ में आ गई बात? और वैसे ये जो तरंग दैर्ध्य होती है ये दो समान कला में कंपन करते हुए जो निकटतम कण होते हैं उनके बीच की दूरी के बराबर ही होती है। ये पॉइंट आपको ज़रूर नोट करना है। ठीक है, तो आप नोट करेंगे कि दो समान कला में कंपन करते निकटतम कणों के बीच की दूरी के बराबर होती है। ठीक है, तो दो समान कला में कंपन करते निकटतम जो कण है उनके बीच की दूरी के बराबर ही होती है। क्या बराबर होती है उनके? ये जो तरंग दैर्ध्य है वो कहने का मतलब है कि या तो आप ये कहिए कि माध्यम के कण द्वारा एक कंपन करते में लिया गया जो समय है उसमें तरंग के द्वारा तय की गई दूरी के बराबर होगा, या आप ये भी कह सकते हैं कि दो समान कला में, दो समान कला का मतलब है अगर एक पॉइंट ऊपर जा रहा है तो दूसरा पॉइंट भी ऊपर जा रहा हो, तो दो समान कला में कंपन करने वाले जो कण हैं और निकटतम कण उनके बीच की दूरी जो है वो भी बराबर होती है किसके? तरंग दैर्ध्य के। ठीक है, समझ में आ गई बात। ठीक, वैसे ही मैंने आपको ये भी बता दिया था कि अनुप्रस्थ तरंगों में दो क्रमागत श्रृंगों या ग्रतों के बीच की दूरी भी क्या कहलाती है? तरंग दैर्ध्य। ऐसे ही अनुदैर्ध्य तरंगों में दो क्रमागत संपीड़न या विलनों के बीच की दूरी भी क्या कहलाती है? तरंग दैर्ध्य। और वैसे एक रिलेशन आ जाता है lambda is equal to V गुणा टी। ठीक है, ये वी है क्या?
जो यहाँ पर v है ये क्या है दोस्तों, तो v है आपके तरंग का वेग, और इसी के साथ में आपका तरंग दैर्ध्य जो है, वेवलेंथ जो है, यहाँ तक की बात हमारे कंप्लीट हो जाती है। आगे की डेफिनेशंस हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आप इसको एक बार अच्छे से वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद नोट्स बना लें, उसके बाद में फिर भी कोई डाउट है तो आप लोगों के पास व्हाट्सअप नंबर है ही है, साथ ही साथ आप लोग कमेंट भी करके बता सकते हैं। आज जो डेफिनेशंस बताई है, चाहे वो आवृत्ति हो, आवृतकाल हो, वेवलेंथ हो, या फिर आपके जो है क्या, अरे भाई सबसे पहले बताई थी ना आयाम, एम्पलीट्यूड, इन सभी डेफिनेशंस को अच्छे से क्लियर कर लेना कि इसमें कोई डाउट नहीं रहे, क्योंकि इससे आगे आने वाले जो सवाल है वो इसी से हमारे सॉल्व होने वाले हैं। Love you all of you, take care, thank you.